दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से। चलिए जानते हैं Bihar की ताजा खबरों को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको Bihar की ताजा खबरें रोजाना मिलती रहे। सबसे पहली और बड़ी खबर, थाना पहुंचे लोगों को अब नहीं करना होगा बड़ा बाबू का इंतजार। डीजीपी आरएस भट्टी ने दिए ये सख्त निर्देश। Bihar के डीजीपी आरएस भट्टी ने थाना पहुंचे पीड़ितों को त्वरित राहत दिलाने और अपराध की रोकथाम को लेकर सभी थानों को सख्त निर्देश दिए हैं। उन्होंने खासतौर से कहा है कि थाना आने वाले किसी भी व्यक्ति या पीड़ित का कोई भी टाल मटोल किए बिना उनकी हर समस्या का समाधान करें। कोई मामला हो या किसी अन्य तरह की समस्या, उसका तुरंत समाधान करें। Bihar में यह आम समस्या है कि थाना पहुंचने वाले लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अक्सर थानेदार के नहीं रहने पर कार्रवाई में टाल मटोल की घटनाएं होती रहती है। अगली खबर, पटना के नौबतपुर में सजेगा बागेश्वर सरकार का दरबार, तेरह मई से होगी शुरुआत। Bihar की राजधानी पटना में बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के कार्यक्रम का आयोजन होगा, जिसकी तैयारी जोरों पर है। हालांकि कार्यक्रम स्थल को परिवर्तित कर दिया गया है। अब बागेश्वर धाम सरकार का दरबार गांधी मैदान के बजाय नौबतपुर में तेरह मई से लगेगा। हालांकि गांधी मैदान में बागेश्वर धाम सरकार के आगमन को लेकर तैयारी जोर शोर से चल रही है, लेकिन अब इस कार्यक्रम स्थल को परिवर्तित कर दिया गया है। गांधी मैदान में होने वाले कथा का आयोजन अब नौबतपुर में होगा। Bihar के पटना आने की सूचना खुद धीरेन्द्र शास्त्री ने वीडियो जारी कर लोगों को दी है, जिसमें उन्होंने कहा है कि राम सरकार Bihar आ रहे हैं, मई में तेरह मई को पटना आ रहे हैं। धीरेन्द्र शास्त्री ने भोजपुरी भाषा में कहा, का बात बाहो रउआ सब ठीक बानी, जुग जुग जिया अमर हो जा। अगली खबर, कटिहार में जदयू नेता कैलाश महतो की हत्या, बाइक सवार अपराधियों ने पेट और सिर में मारी गोली। कटिहार में बाइक सवार अपराधियों ने जदयू नेता कैलाश महतो की गोली मारकर हत्या कर दी। घटना की सूचना के बाद पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। फिलहाल अपराधियों की पहचान नहीं हो पाई है। पुलिस अपराधियों तक पहुंचने की कोशिश में जुटी हुई है। मामला कटिहार के बरारी थाना क्षेत्र का है। जानकारी के मुताबिक जदयू के सीनियर नेता कैलाश महतो की गुरुवार देर रात अज्ञात बाइक सवार हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी। सत्तर वर्षीय जदयू नेता को उनके घर के पास उनके पेट और सिर में कई बार गोली मारी गई। अगली खबर, Bihar के हैदराबाद में आए शूटर ने एक दर्जन से अधिक नीलगायों को किया ढेर। मधेपुरा जिले के कई प्रखंडों में लगभग बीते दस वर्षों से नीलगायों के आतंक से किसान परेशान थे। इस परेशानी से किसानों को अब निजात मिल जाएगी। इसकी शुरुआत जिले के सदर प्रखंड अंतर्गत साहूगढ़ पंचायत से की गई है। मालूम हो कि नीलगाय, जिसे स्थानीय भाषा में घोर गधा या घोर पड़ास कहा जाता है, यह एक जंगली पशु है जो दर्जनों की संख्या में झुंड बनाकर एक साथ किसानों के खेतों में यत्र तत्र विचरण करते हैं। जिस दौरान थोड़ी फसल को खाते हैं तो ज्यादा फसलों को पैरों से कुचलकर बर्बाद कर देते हैं। नीलगाय के आतंक से किसानों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। किसानों की माने तो कभी-कभी निहत्थे किसानों पर नीलगाय वार भी कर देती है, जिससे कई बार किसान घायल भी हुए हैं। इस समस्या को लेकर वन विभाग के अधिकारियों को लगातार आवेदन दिया जा रहा था, जिसके बाद किसानों की समस्या को दूर करने के लिए स्थानीय जनप्रतिनिधियों की पहल पर सरकार ने नीलगाय को मारने का आदेश दिया।
अगली खबर, नीतीश कुमार के गढ़ में दहाड़ेंगे उपेंद्र कुशवाहा। रालोजद का तीन दिवसीय राजनीतिक शिविर तय होगी आगे की रणनीति। नीतीश कुमार से अलग होने के बाद उपेंद्र कुशवाहा ने खुद की नई पार्टी बना ली है। इसके बाद वो लगातार कई महीनों तक विरासत बचाओ नमन यात्रा भी कर रहे हैं, जहां उन्होंने नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला। दरअसल कुशवाहा की पार्टी का राजगीर के कन्वेंशन सेंटर में तीन दिवसीय राजनीतिक शिविर का आयोजन किया जा रहा है। दरअसल राजगीर में राष्ट्रीय लोक जनता दल का राजनीतिक शिविर अट्ठाईस, उनतीस एवं तीस अप्रैल तक आयोजित किया जा रहा है। इसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा, प्रदेश अध्यक्ष रमेश सिंह कुशवाहा समेत हजारों कार्यकर्ता भाग लेंगे। इस राजनीतिक शिविर में Bihar भर के चार हजार एक सौ बाईस चुने हुए प्रतिनिधि शामिल होंगे। अगली खबर, लालू यादव के स्वागत में सजी राजधानी, जगह जगह लगाए गए पोस्टर। किडनी ट्रांसप्लांट के बाद लालू प्रसाद यादव पहली बार पटना वापस आ रहे हैं। लगभग नौ महीने बाद आरजेडी सुप्रीमो वापस आ रहे हैं। उनके आने की खुशी में जगह जगह पोस्टर लगाए गए हैं। उनके समर्थकों में खुशी की लहर है। पूरे आरजेडी कार्यालय के बाहर पोस्टर लगाए गए हैं। वहीं राबड़ी आवास को भी पोस्टर से सजा दिया गया है। सिंगापुर से वापस आने के बाद वो बेटी मीसा भारती के आवास पर स्वास्थ्य लाभ ले रहे थे। अब ठीक होने के बाद वो तेजस्वी यादव के साथ वापस लौट रहे हैं। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के स्वागत में राजधानी पटना में जगह जगह पोस्टर लगे हैं। वहीं 10 सर्कुलर रोड राबड़ी आवास के बाहर भी उनके स्वागत के लिए पोस्टर लगाया गया है। अगली खबर, मेयर ने किया मानसून से पहले तैयारियों का निरीक्षण। साफ सफाई और नाला उड़ाही में मिली भारी अनियमितता। शहर को चमकाने और स्वच्छ बनाने के लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं, वहीं इसकी आड़ में लूट मची हुई है। उन्होंने कहा कि मैं चाहती हूं कि हमारा शहर स्वच्छता रैंकिंग में नंबर वन बने और इसके लिए लगातार कार्य भी किए जा रहे हैं, लेकिन साफ सफाई और नाले उड़ाही में भारी अनियमितता देखने को मिली है। नाला उड़ाही से लेकर सम्प हाउस की सफाई तक की व्यवस्था में भारी लापरवाही नजर आई। इसे बर्दाश्त नहीं करूंगी। ऐसे अधिकारियों और कर्मचारियों पर कड़ी कार्रवाई का सिस्टम बनेगा और इसकी मॉनिटरिंग होगी। अगली खबर, चीफ सेक्रेटरी आमिर सुबहानी ने कहा, सरकार की नजर में लोक सेवक और आम आदमी में कोई अंतर नहीं है, इसलिए हुआ नियम में बदलाव। Bihar सरकार की नजर में लोक सेवक और आम आदमी में कोई अंतर नहीं है। आनंद मोहन की रिहाई जेल मैनुअल 2012 के नियम और कायदे कानून के तहत ही हुआ है। डीएमजी कृष्णैया हत्याकांड में जेल में बंद आनंद मोहन की रिहाई को लेकर मचे बवाल के बीच राज्य के चीफ सेक्रेटरी आमिर सुबहानी ने मीडिया के समक्ष इसे स्पष्ट किया। उनके साथ गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद और कारा आईजी शीर्षत कपिल अशोक भी थे। सुबहानी ने कहा कि अभी जो मामला ज्यादा खबरों में है उसी को लेकर आपके बीच आया हूं। फैसले को राजनीतिक रंग देना कहीं से भी उचित नहीं है। रिहाई के संबंध में लगाए जा रहे सारे आरोप निराधार हैं। कोई भी बंदी कितने दिनों के बाद और किस तरीके से मुक्त किया जाएगा, इसके लिए जेल मैनुअल 2012 में सब स्पष्ट है। अगली खबर, जेडीयू के पूर्व प्रवक्ता अजय आलोक बीजेपी में शामिल, बोले मोदी मिशन में मेरा एक फीसदी योगदान भी हुआ तो मेरे लिए बड़ी बात होगी। जदयू के पूर्व राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर अजय आलोक शुक्रवार को बीजेपी में शामिल हुए। वह जेडीयू में लंबे समय तक प्रवक्ता रहे हैं। दिल्ली के बीजेपी हेडक्वार्टर में केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने उन्हें बीजेपी की सदस्यता दिलाई। उन्होंने कहा कि आज का दिन मेरे लिए खास है। भाजपा में आकर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने परिवार में आ गया हूँ। इस परिवार के मुखिया मोदी जी हैं। मोदी जी की सोच को आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा, एक प्रतिशत भी मोदी मिशन में मेरा योगदान हो सका तो ये मेरे लिए बड़ी बात होगी। डॉक्टर अजय आलोक बीएसपी से चुनाव लड़ चुके हैं। बीते साल ही जदयू ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया था। अगली खबर, Bihar में विपक्ष एकता पर बड़ा खुलासा, टेलीफोन से जुड़ रहे सीटों का तार। Bihar से भारतीय जनता पार्टी को मोदी सरकार के खिलाफ विपक्षी एकता के सूत्र जोड़े जा रहे हैं। बीजेपी के सबसे करीब रहे जदयू नेता इसका सूत्रधार बने हैं। विपक्षी एकता आगे बढ़ चुकी है, इसका खुलासा धीरे धीरे हो रहा है। सीएम नीतीश कुमार की अगुवाई में विपक्षी एकता पर बातें काफी आगे बढ़ चुकी है। मामला सीटों के बंटवारे तक पहुंच गया है। विपक्षी एकता आमने सामने बैठकर होती ही है, टेलीफोनिक राजनीति बनाई जा रही है। Bihar सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री और जेडीयू सीनियर नेता ने यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि विपक्षी एकता का रोडमैप तैयार हो गया है। काम कैसे होगा, टिकट कैसे बांटे जाएंगे, इसका खाका खींचा जा चुका है। सब कुछ की प्लानिंग चल रही है। Bihar के मुखिया नीतीश कुमार इसमें लगे हुए हैं। सभी सम्मानित नेताओं से बातचीत आगे बढ़ी है। अगली खबर, जेडीयू के पूर्व एमएलसी सोनेलाल मेहता का पटना में निधन, खगड़िया पहुंचा उनका पार्थिव शरीर। नीतीश कुमार के बेहद करीबी माने जाने वाले पूर्व एमएलसी सोनेलाल मेहता का गुरुवार को निधन हो गया। लंबी बीमारी के बाद पटना में इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। उनके पार्थिव शरीर को शुक्रवार की सुबह पटना से खगड़िया के सनहौली स्थित आवास पर लाया गया। वहां उनके अंतिम दर्शन को लेकर भीड़ लगी हुई है। अगली खबर, यूट्यूबर मनीष कश्यप से हटेगा एनएसए। आज फिर से यूट्यूबर मनीष कश्यप के मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। उनके वकील एपी सिंह आज की सुनवाई के दौरान मनीष कश्यप को जमानत देने की अपील करेंगे। साथ ही मांग करेंगे कि तमिलनाडु सरकार ने जो एनएसए मनीष कश्यप पर लगाया है उसे हटाया जाए, ताकि तमिलनाडु जेल में बंद यूट्यूबर जेल से बाहर निकलने का रास्ता साफ हो सके। पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु सरकार को नोटिस जारी किया था। कोर्ट ने पूछा था कि मनीष पर एनएसए क्यों लगाया गया है। तमिलनाडु सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट में कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा। उन्होंने कहा कि मनीष कश्यप ने तीन से चार वीडियो अपलोड किए थे, इससे माहौल खराब हो गया था। वो पहले भी ऐसा कर चुका है, उसके साठ लाख फॉलोअर्स है। वह एक राजनीतिज्ञ है, चुनाव भी लड़ चुका है, वह पत्रकार नहीं है।
कटिहार में मुखिया के बेटे की हत्या, ग्रामीणों ने कहा पहले से चल रहा था विवाद। कटिहार के रोतारा थाना क्षेत्र के विनोदपुर पंचायत के रमना चौक पर हार्डवेयर व्यवसायी के ऊपर अपराधियों ने चाकू से जानलेवा हमला कर दिया। हमले के बाद युवक की मौत हो गई। अपराधियों ने महिला मुखिया फरजाना खातून के पुत्र सलीम पर हमला किया। हमले में मुखिया के पुत्र की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। बताया जाता है कि मृतक चौक पर ही हार्डवेयर दुकान का संचालन करता था। बताया जा रहा है कि अपराधियों से मृतक सलीम का व्यवसायिक लेन देन चल रहा था और धीरे धीरे ये लेन देन विवाद में परिवर्तित हो गया। और सम्राट चौधरी ने कहा कि आनंद मोहन को लालू प्रसाद ने फंसाया था, नीतीश कुमार फंसाने बचाने में माहिर हैं। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के पटना आने की सूचना पर Bihar की राजनीति गर्म है। लालू प्रसाद के पटना आने के सवाल पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने उन पर जमकर निशाना साधा। सम्राट ने तंज कसते हुए डायरेक्टर की उपाधि दी और कहा कि अच्छा है ना डायरेक्टर भी आ जाएंगे, यहाँ पर डमी एक्टर लोग काम कर रहे थे। अब नीतीश कुमार के सुपर पावर आ ही जाएंगे तो क्या खबर जाएगा। सम्राट चौधरी ने आनंद मोहन की रिहाई पर कहा कि उनको लालू प्रसाद और नीतीश कुमार ने ही फंसाया था।